भाषा में व्यक्त किया गया, निकटवर्ती। और श्रुतियों का साधना से संबंध इसलिए है क्योंकि श्रुति सहायता करती है मनुष्य के भीतर की अंतःदृष्टि को ट्यून इन करने में। मनुष्य के भीतर की जो अंतःदृष्टि है वो ट्यून इन नहीं होती, वो उस सुई की भांति है जो हमने पहले देखते थे कि जब हमारे यहाँ साउंड सिस्टम में म्यूजिक चलता था तो एक सुई हिलती थी म्यूजिक के हिसाब से, डग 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 डग, तो जो नीडल थी, फ्लिकरिंग नीडल, मनुष्य की अंतर्दृष्टि भी ऐसे ही है, बाहर की परिस्थितियों के अनुरूप वो डांस करती है। ऐसे में श्रुतियों को अगर हम लोग वो बीट्स, वो रिदम थमा दें तो श्रुतियां हमारी बहुत सहायता करती हैं। श्रुतियां अगर मनुष्य को 24 घंटे की साधना करानी है तो उसे 2 घंटे की श्रुति आवश्यक है। 2 घंटे की श्रुति ये सुनिश्चित करेगी कि साधना काल में ये ट्यून्ड इन रहे। अब वो श्रुति चाहे वेद हो, चाहे वो उपनिषद हो, चाहे वो ब्रह्मसूत्र, कुछ भी हो सकता है, वो वेद वेदांत कुछ भी हो सकता है, पर जो कुछ भी हो उसकी आवश्यकता मनुष्य के लिए अनिवार्य है, क्योंकि जो प्रकाश श्रुतियों से निकलता है, ऋषियों के कहे गए शब्दों का प्रकाश, ऋषियों के व्यक्त किए गए भाव का प्रकाश मनुष्य के मानस मंडल में से बहुत कुछ बुहार के परे कर देता है। यूं तो ये गीता, श्रीमद भगवद गीता ब्रह्मसूत्र और उपनिषद के साथ खड़ी होती है। हमारे यहाँ अगर हम वेदों के बाद रचना की बात करें तो ज्ञानियों ने, क्योंकि भारत बड़ा प्राचीन, बड़ी प्राचीन सभ्यता संस्कृति है, तो अनेकों के अनेकों प्रकार के मत हैं अनेकों विषयों के ऊपर, मैं उसमें नहीं जाऊंगा, पर मोटे रूप से मत है कि वेदों के उपरांत उपनिषद, ब्रह्मसूत्र और गीता, ये तीनों लगभग एक ही पंक्ति में आते हैं, तीनों को, जिनमें से वेद व्यास जी को अधिकांश क्रेडिट है, खासतौर पे ब्रह्मसूत्र और गीता के विषय में, इन तीनों का। तो इन तीनों में से जैसे गीता हमने चुनी है, श्रीमद् भगवद गीता, भगवद गीता के शब्दों का प्रकाश हमें ट्यून इन करने में बड़ी सहायता देता है। सत्य तो यह है कि हमारी जो ये पासच है, हालांकि ये संभव अभी नहीं है, आने वाले समय में हम इसको संभव करने वाले हैं।
कुछ हम परिवर्तन की बात सोच रहे हैं और वो परिवर्तन की बात अभी कैसे होगी ये कह नहीं सकते, अभी उस पर विचार चल रहा है कि इन श्रुतियों के प्रकाश में हम कुछ समय और व्यतीत करें और ये केवल एक लेक्चर ना हो जो पंद्रह दिन में एक बार होता है, बल्कि एक पूरा का पूरा एक आधे दिन से कम की एक रिट्रीट बन जाए। उसकी यह हो सकता है कल को कि शायद वो अवधि हम पंद्रह दिन में ना रख करके महीने में रखें, अभी नहीं इस बारे में निर्णय किया, पर मन यह है कि श्रुतियों के प्रकाश में मनुष्य की साधना होना आवश्यक है, क्योंकि जितना प्रगति आप सामान्यतः किसी अन्य अवस्था में करेंगे उसके अनुपात में श्रुतियों के द्वारा ट्यून इन होकर के आप अगर साधना पर आरूढ़ होते हैं तो अनेकों घंटे आप आगे चले जाते हैं, क्योंकि श्रवण के साथ अगर गहरा गहन मनन जुड़ जाता है तो वो फिर क्या होता है, वो मनोभूमि का एक भाग बन जाता है। मनोभूमि जहां से मनुष्य के व्यवहारों की श्रृंखलाएं अनजाने स्वरूप में प्रकट होती हैं। तो जीवात्मा की प्रगति के लिए बहुत बड़ा प्रबंध जुटने लगता है। इसीलिए श्रुति और साधना, श्रुति और ज्ञान, इन दोनों को, श्रुति और ध्यान, ज्ञान शब्द में गलती से बोल गया, श्रुति और ध्यान एक बहुत बड़ा यज्ञ है। ध्यान और ज्ञान, ध्यान और ज्ञान, ध्यान और ज्ञान, ये बहुत बड़ा यज्ञ है जो मनुष्य में इतने बड़े स्तरों का परिवर्तन करता है जो सामान्यतः संभव नहीं है। सामान्यतः जिस प्रक्रिया को करने में वर्ष लगता है उसे अगर एक टैक्टिकल तरीके से किया जाए तो वो कुछ ही समय में पूर्ण किया जा सकता है। और ये विषय अनेकों वर्षों से मन में रहा है कि कुछ ऐसा भी रचा जाए। यहाँ सामान्य रूप से रच पाना कठिन था, इसीलिए अनुभूति प्रवास के विषय में सोचा गया, पर वो भी थोड़ा सा पतली कच्ची लस्सी बन गया। जीवात्मा की टीस केवल मीठी टीस बनकर के जीवन समाप्त न हो जाए, उसकी टीस की अग्नि में इंटेंसिटी आए, वो अग्नि प्रचंड हो, अपना दर्प लेकर के उजागर हो, वो अग्नि मनुष्य में एक नचिकेता का जन्म संभव कराए। इसके लिए आवश्यक है श्रुतियों के प्रकाश में मनुष्य का ध्यान करना या साधना करना। और उसके लिए अगर मनुष्य को महीने में एक बार भी एक प्रबंध मिल जाता है तो समझ लीजिए जो प्रगति चार साल, पाँच साल में होनी है, वो एक साल में संभव है। और ये बात कोई कपोल कल्पित कही सुनी नहीं है। This is a matter of great experience. इसीलिए हमारे यहाँ पर स्वाध्याय और सत्संग दोनों को गूथा गया था। हमारे यहाँ स्वाध्याय और सत्संग को गूथने का कारण यही था, क्योंकि स्वाध्याय में बाहर की श्रुति के अनुरूप अपने दर्शन करने के लिए प्रेरित किया जाता था और फिर उस प्रकाश में जो सत्य उभरता था उसी को हम सत्संग कहते हैं। सत्संग का तात्पर्य एक ही है, भीतर उद्भासित जो भाव है, जो, जो कुछ भी समक्ष प्रकट हुआ उसी को सत्संग कहा जाता है। The new ushering, the new understanding, the new insight, the new accommodation जिसे हम कहते हैं, वही सत्संग है। सत्संग की और कोई परिभाषा नहीं है। यही सत्य है जिसका संग मनुष्य को प्राप्त होता है। और स्वाध्याय अर्थात अपने अध्ययन के लिए, अपने विश्लेषण के लिए प्रेरित होना। पर उसमें सहायक कौन है? उसमें सहायक हैं श्रुतियां। श्रुतियां वो उपकरण है जिनके द्वारा बहुत भारी वजन को बड़ी सहजता से उठाया जा सकता है। कुछ प्रोफेसर्स ने कहा कि प्रोफेसर मैं नहीं जानता, मैंने व्हाट्सएप पर देखा है, मुझसे ज़्यादा आपने देखा होगा कि जो मजदूर तसला उठाते हैं, बोरियां उठाते हैं, उनके लिए हमने देखा कि व्हाट्सएप पर एक प्रमोट, प्रमोशनल वीडियो चल रही है। कुछ स्टूडेंट्स और प्रोफेसर्स ने मिल करके ऐसे कुछ कैरियर बनाए हैं पीठ पर लगाने वाले और सिर पर रखने वाले, जिससे तसला और बोरी उठा के चलना खेल बन गया है। वजन उतना ही, व्यक्ति उतना ही, पर एक उपकरण के होने से वो इतना बड़ा कार्य जो कि इतना बोझल था सुगम हो गया है। प्लास और पेचकस और चाबी के माध्यम से हम असंभव प्रतीत होने वाले नट को, पेच को खोल पाते हैं उपकरण की सहायता से। तो यही उपकरण श्रुति है। The light of scripture facilitates the movement, it hastens the process of evolution in a being. मनुष्य की जीवात्मा में प्रगति लाने में वो बहुत बड़ा योगदान देते हैं।
तो आशा है इस प्रयोग पर, जिसे हम अब कुछ समय पश्चात सृजन के माध्यम से आगे ले जाना चाहते हैं, इस प्रयोग पर हम कुछ करेंगे और फिर आपका आना केवल एक लेक्चर सुनने के लिए नहीं होगा। फिर आपका आना और मेरा आना, हम दोनों का सहना भवतु सहनौ भुनक्तु, हम दोनों का यहाँ आना अपनी अपनी आत्मिक प्रगति के लिए सार्थक होगा। अन्यथा तो पंद्रह दिन में क्या सुना था, क्या जाना था, उसमें से लेश मात्र भी बचता है कि नहीं, इस पर संदेह है। तो आइए श्रुतियों के प्रकाश में आत्मिक प्रगति की यात्रा को और अधिक सुगम और तत्परता के साथ आगे ले चलें। इस भाव के साथ मैं आज के इस वक्तव्य को पूर्ण करता हूँ। अगली बार की पासज की अवधि थोड़ी अधिक रहेगी, क्योंकि हम लगभग नौ श्लोकों को एक साथ समेट करके आगे बढ़ेंगे। इस बार का ऋषिकेश का अनुभूति प्रवास बहुत अच्छा रहा और जिन्होंने भी इस पूरे प्रवास को अटेंड किया, उनमें से कोई एक अपना अनुभव यहाँ देना चाहे तो मैं उन्हें आमंत्रित करूँगा कि वो आएँ और अपना अनुभव, जिन्होंने पूरे पाँच दिन वहाँ बिताए, अपना अनुभव सबके साथ इस अनुभूति प्रवास का साझा करें। ओम शांति शांति शांति। ओम। अभी योग निद्रा बाकी है।